Okay students, last class में हम डिस्कस कर रहे थे about HCF and LCM. ठीक है, हमने देखा था कि HCF कैसे निकाला जाता है, lcm कैसे निकाला जाता है, और हमने ये भी देखा था कि product of the number equal to HCF into LCM होता है, है ना। और टू नंबर्स के लिए वैलिड होता है, तीन नंबर्स के लिए इसको अपन नहीं लगा पाते। और हमने ये देखा था कि LCM is always divisible by HCF, ये भी चीज़ हमने देखी थी। ठीक है, तो और उस पर एक दो क्वेश्चंस भी हमने किए थे। ठीक है, आज की क्लास में कुछ और क्वेश्चंस करेंगे और कुछ और properties about HCF and LCM हम देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, है ना। लेट से सपोज करो क्वेश्चन करते हैं। हमारे पास एक ये रेक्टेंगुलर रूम है, it is a rectangular room having dimension let's say uh, 108 and let's say 84, 108 and 84, okay. और इसको हमें कवर करना है with the help of square tiles. इसको हमें कवर करना है with the help of square tiles. Then we need to find the minimum number of square tiles which is used to cover this floor. जितनी भी स्क्वायर टाइल्स होंगी उनकी डायमेंशन सेम होंगी, having same dimensions, and there should be no wastage, there should be no wastage. ये सब कंडीशंस हमें गिवन है। क्या करना है, इस रेक्टेंगुलर फ्लोर को हमें कवर करना है with the help of square tiles, और स्क्वायर टाइल्स जो आप यूज़ करोगे उनकी डायमेंशन सबकी सेम हो, कोई वेस्टेज ना हो, तो कम से कम कितनी स्क्वायर टाइल्स में हम कवर कर पाएंगे। ठीक है, find the minimum number of square tiles required. ठीक है, तो कई बच्चे कहते हैं कि सर स्क्वायर टाइल की डायमेंशन दे दो। अगर स्क्वायर टाइल की डायमेंशन दे दी तो ये क्लास फिफ्थ और सिक्स का क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए कैसे करेंगे। आ, हमें इस रेक्टेंगुलर फ्लोर को कवर करना है with the help of square tiles, और हम चाहते हैं कि कम से कम स्क्वायर टाइल्स में कवर हो जाए। तो हम चाहेंगे कि स्क्वायर टाइल का एरिया ज़्यादा से ज़्यादा हो, तभी तो कम टाइल्स रिक्वायर्ड होंगी। तो स्क्वायर टाइल का एरिया मैक्सिमम करने के लिए हमें उसकी साइड को बड़ा करना पड़ेगा, क्योंकि जितनी बड़ी साइड होगी उतना बड़ा स्क्वायर टाइल का एरिया होगा। स्क्वायर टाइल का एरिया बड़ा होगा तो कम टाइल्स रिक्वायर्ड होंगी। सही है। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखना, वेस्टेज भी नहीं होनी चाहिए। नहीं तो कई बच्चा बोलेगा कि सर एक स्क्वायर टाइल ले लेते हैं 108 बाय 108 की, उसमें कवर हो जाएगा, लेकिन उसमें वेस्टेज होगा, है ना। तो वेस्टेज भी नहीं करनी, तो क्या करें, चलिए देखते हैं। मान लेते हैं हमारी स्क्वायर टाइल है जिसकी साइड है एक्स, और इस एक्स को हमें मैक्सिमम रखना है। ठीक है, जितना मैक्सिमम रख सकते हो। तो देखिए इस स्क्वायर टाइल से मैं ये कवर कर रहा हूँ कुछ इस तरह से, ये एक्स, ये एक्स, फिर ये एक और टाइल लगाई, ये एक्स, इस तरह से अपन लगाते जा रहे हैं।
ये भी x, ठीक है। तो इन स्क्वायर टाइल की मदद से हमने पूरा 108 लेंथ को कवर कर लिया। तो यानी ये x एक ऐसा नंबर होना चाहिए जो 108 को डिवाइड कर पाए, है ना, क्योंकि इस x की मदद से x plus x plus x plus x equal to 108 होना चाहिए। तो यानी इसका मतलब ये हुआ कि जो 108 है ना वो x से डिवाइड होना चाहिए। अच्छा, सेम वे आप टाइल्स को ऐसे भी लगाते जा रहे हैं, पहली टाइल, ये दूसरी टाइल, इस तरह से लगाते जा रहे हैं, पहली दूसरी, इस तरह से लगाते जा रहे हैं, ये लास्ट एक्स टाइल, ठीक है। तो ये जो 84 है इसको भी अपन x plus x plus x plus x से कवर कर रहे हैं, ये पूरी लेंथ हम x यूनिट से कवर कर रहे हैं। तो यानी x एक ऐसा नंबर होना चाहिए जो 84 को एग्जैक्टली डिवाइड कर पाए। x की लेंथ ऐसी होनी चाहिए जो x 84 को भी डिवाइड कर पाए, सही। और x को हमें मैक्सिमम भी रखना है। So the maximum number which can divide these two, the maximum value of x which can divide these two is nothing but HCF, क्योंकि जैसे मैंने बोला था हाईएस्ट डिवाइजर जब भी बात आएगी तो हमें HCF निकालना होगा। तो सबसे बड़ा नंबर जो इन दोनों को डिवाइड कर रहे तो वो क्या होगा, इन दोनों का HCF होगा। तो x is the HCF of 108 and 84। सो ये जो x है ना बेटा वो हो जाएगा आपका HCF of 108 और 84। इसका आप HCF निकाल लीजिए, आपका मेथड जो भी हो, आप चाहे तो डिवीज़न से लगा लीजिए, चाहे प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लीजिए। एक्चुअली देखिए साफ साफ मुझे 12 के मल्टीपल्स नज़र आ रहे हैं, 12 इंटू नाइन, 12 इंटू सेवन, तो 12 इनका HCF हो जाएगा। ठीक है बेटा, HCF आ गया 12। अब बस अब तो बड़ा काम आसान हो गया। नंबर ऑफ टाइल्स कितनी रिक्वायर्ड होंगी, इस रेक्टेंगुलर फ्लोर का area, that is length into breadth divided by इस स्क्वायर टाइल का एरिया। स्क्वायर का एरिया होता है साइड का स्क्वायर, स्क्वायर की साइड कितनी है 12, तो साइड इंटू साइड। सो 12 को 108 कैंसिल 9 टाइम्स, 12 से 84 7 टाइम्स, 9 7 जा 63। So 63 tiles are required to cover this rectangular floor. Clear है? 63 टाइल्स की हमें रिक्वायरमेंट होगी जिससे हम ये रेक्टेंगुलर फ्लोर कवर कर पाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next is, uh, the LCM of the LCM of first 20 natural numbers is LCM of first 20 natural number is let's say x, then find, then find LCM of first 25 natural number. ठीक है, अगर हमारे पास पहले 20 नेचुरल नंबर्स का lcm x है तो फर्स्ट 25 नेचुरल नंबर्स का lcm बताइए। Find the LCM of the first 25 natural numbers. ठीक है, तो, अ, यानी x एक ऐसा नंबर है कि जो पहले 20 नेचुरल नंबर से डिविजिबल है। ठीक है बेटा, ये x जो है वो पहले 20 नेचुरल नंबर से डिविजिबल है, 1 से, 2 से, 3 से, 4 से, टिल 20 से, इन सबसे डिविजिबल है, है ना। x एक ऐसा नंबर है जो इन सबसे डिविजिबल है और लीस्ट है, है ना। अब हमें चाहिए कि ऐसा नंबर जो कि पहले 25 नेचुरल नंबर से डिविजिबल हो। ठीक है, तो चलिए 20 के बाद आता है 21। ठीक है, आ, 21 बनता है सर 3 इंटू सेवन से, और देखो ये जो x था ना वो 3 से भी डिविजिबल था और 7 कहीं ना कहीं आएगा, तो x 7 से भी डिवाइड होगा। तो यानी पहले 20 नेचुरल नंबर्स का भी lcm x ही रहेगा और पहले 21 का भी lcm x ही रहेगा। क्यों? क्योंकि 21 3 इंटू सेवन से बना है और x ऑलरेडी 3 और 7 से डिविजिबल है, तो यानी x 21 से भी डिविजिबल होगा। ठीक है, बात करते हैं 22 की। 22 जो है बेटा 2 इंटू इलेवन से बनता है, तो यानी ये जो x है ऑलरेडी 2 से डिविजिबल था और x 11 से भी डिवाइड होगा, कहीं ना कहीं 11 भी आएगा, तो यानी x 22 से भी डिविजिबल है, तो यानी पहले 22 नेचुरल नंबर्स का lcm भी x ही रहने वाला है। बात करते हैं next number that is 23 की। 23 इज़ अ प्राइम नंबर, तो 23 तो आपको मिलेगा नहीं इसमें कहीं, है ना, सीधी सी बात है, तो इसलिए इसको हमें 23 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो अब ये नंबर, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, ये lcm हो जाएगा पहले 23 नेचुरल नंबर्स का। क्लियर है? बात करते हैं 24 की। 24 जो होता है बेटा वो 8 इंटू थ्री से मिलके बनता है, तो देखो 3 तो आ रहा है और 8 भी कहीं ना कहीं आएगा इसी 1 टू 20 के बीच में, तो यानी जो x इंटू ट्वेंटी थ्री है वो 8 से भी डिविजिबल है और 3 से भी डिविजिबल है, तो यानी पहले 24 नेचुरल नंबर्स का lcm यही रहने वाला है। ठीक है, अब बात करते हैं 25 की। अब 25 में देखिए, 25 में 25 एक ऐसा नंबर है जिसमें दो फाइव आते हैं, एक ऐसा नंबर है जिसमें दो फाइव आते हो। तो 1 से लेके 20 में ऐसा कोई नंबर था जिसमें दो फाइव आ रहे हो? ऐसा कोई भी नंबर नहीं था जिसमें दो फाइव आ रहे हो। दो फाइव सिर्फ एक बार ही आ रहा है, दैट इज इन 25, उससे पहले कभी दो फाइव नहीं मिलेगा। तो एक फाइव ज़रूर मिलेगा, एक फाइव तो सब में आएगा ही आएगा, 5 में भी आएगा, 10 में भी आएगा, 15 में भी आएगा, 20 में भी आएगा, लेकिन दो फाइव एक साथ नहीं आएंगे। तो एक फाइव तो हमारे पास है, लेकिन हमें एक फाइव की कमी पड़ेगी, तो इसलिए अपन को इसको एक फाइव से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है बेटा, इसको एक फाइव से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हमारा आंसर हो जाएगा 23 into five that is one zero five, one zero five into x that is one zero five x, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, 105 इज द आंसर। डन। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Now the next one is how many, next question is how many different, how many different HCF are possible, are possible for n and n plus 10. ठीक है, how many different HCF are possible for n and n plus 10? N और n plus 10 के लिए कितने डिफरेंट HCF पर HCF पॉसिबल होंगे? ठीक है, हमारे पास दो नंबर, एक है n और एक n है n plus 10, तो इन दोनों नंबर्स के कितने HCF पॉसिबल हो सकते हैं, ये ऐसा क्वेश्चन पूछा गया। सही है। तो देखिए, आ, हमें ये प्रॉपर्टी पता है कि HCF एक ऐसा नंबर है जो इन दोनों को डिवाइड करता है। तो अगर HCF इन दोनों को डिवाइड करता है तो HCF इनकी डिफरेंस को भी डिवाइड करेगा। Is it clear? HCF अगर इन दोनों को डिवाइड कर रहा है तो डेफिनेटली HCF इन दोनों नंबर्स के डिफरेंस को भी डिवाइड करेगा। यानी ये जो दोनों नंबर्स हैं इनके डिफरेंस को भी HCF डिवाइड करेगा। ठीक है बेटा, देखो n से n कट जाएगा, बचेगा 10। तो HCF एक ऐसा नंबर होगा जो 10 को डिवाइड कर सके। ठीक है, तो ये वो सारी पॉसिबल वैल्यूज़ हो सकती हैं। वो नंबर्स जो 10 को डिवाइड करेंगे वो सभी HCF की वैल्यू हो सकती हैं। तो 10 को कौन-कौन डिवाइड कर रहा है? सर 10 को 1 डिवाइड कर रहा है, 2 डिवाइड कर रहा है, 5 डिवाइड कर रहा है, 10 डिवाइड कर रहा है। तो ये सारी वैल्यूज़ हैं जो 10 को डिवाइड कर रही है। तो HCF 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है, 5 भी हो सकता है, 10 भी हो सकता है। ये सभी इसके HCF पॉसिबल होंगे। ठीक है बेटा, तो बढ़िया क्वेश्चन था, है ना। How many different HCF are possible for the number n and n plus 10। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, if HCF of A comma B comma C is 1, then HCF of, then HCF of A cross B in comma C yes, ठीक है बेटा। ए बी सी का HCF हमें वन दे रखा है और हमसे पूछा जा रहा है A into B comma C का HCF क्या होगा। ऑप्शन में आपको दे रखा है पहला सी, सेकंड ऑप्शन में आपको दे रखा है वन, और थर्ड ऑप्शन में दे रखा है ए क्रॉस बी, और चौथा ऑप्शन है data insufficient to give the answer, data insufficient to give the answer. तो देखिए करते हैं इसको। इसने कहा कि हमारे पास तीन नंबर है ए बी सी, तीनों का HCF वन है। ए बी सी तीन नंबर है जिनका HCF वन है, मतलब इसका मतलब ये कि इनमें आपस में कुछ कॉमन नहीं है, तीनों में कुछ कॉमन नहीं, सॉरी आपस में ए और बी में हो सकता है कुछ कॉमन हो, ऐसा पॉसिबल है, लेकिन तीनों में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो तीनों में कॉमन हो, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो तीनों में कॉमन हो, इसलिए इनका HCF वन आ रहा है बेटा, सही है। तो देखिए अब डिपेंड करेगा कि ए बी सी की वैल्यू क्या है, क्योंकि इसके हिसाब से आंसर सी भी, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना, कोई यूनिक आंसर नहीं आएगा, इसलिए इसका जो आंसर आएगा ना बेटा डेटा इनसफिशिएंट आएगा। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कैसे, ठीक है। आंसर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, है ना। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताता हूँ, लेट से, ठीक है। ए बी सी का HCF वन है ना, देखिए तो मैं कुछ वैल्यूज़ ले लेता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि हो क्या रहा है, सही है। तो पहला ऑप्शन सी बनाते हैं है ना, कि ए इंटू बी का HCF सी होना चाहिए। तो देखिए लेट से ए को मैंने मान लिया टू, है ना, बी को मान लिया थ्री और सी को भी मान लिया मैंने लेट से थ्री, सही है। तो अब इसके अकॉर्डिंग देखो, इन तीनों का HCF वन होगा, इन तीनों का HCF वन होगा, होगा नहीं होगा, क्योंकि तीनों में तो कुछ कॉमन ही नहीं है। अब A cross B comma C की वैल्यू निकालते हैं। ए क्रॉस बी क्या था टू इंटू थ्री और सी की जगह थ्री, तो इन दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है, थ्री कॉमन दिख रहा है, तो यानी इनका HCF कितना आ गया बेटा, इनका HCF कितना आ गया, थ्री आ गया, और थ्री को अपन ने सी बोला, देखो सी के बराबर आ रहा है, तो सी भी आ सकता है आंसर, नहीं। चलिए अब वन ला के दिखाते हैं। वन लाना तो बड़ा सिंपल है, ए को टू मान लिया, ठीक है, ए को टू मान लिया, बी को थ्री मान लिया, सी को फाइव मान लिया, ठीक है, तीनों को डिफरेंट ले लिया। तो A cross B comma C, A cross B करोगे तो टू इंटू थ्री और सी को फाइव, इन दोनों में कुछ कॉमन दिख रहा है नहीं, तो इसका HCF वन आ गया। देखो वन भी पॉसिबल है, नहीं। अब बात करते हैं इस वाले थर्ड ऑप्शन की, ये भी पॉसिबल है। देखिए अब तो डिपेंड करता है कि आप इन्हें ए बी सी को क्या माना है, उसके अकॉर्डिंग आंसर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, यानी कोई यूनिक आंसर नहीं निकल रहा, इसलिए हमारा आंसर डाटा इनसफिशिएंट होगा। लेट्स से देखो ए क्रॉस बी भी मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। जैसे मैंने माना ए को टू, बी को थ्री ठीक है ना, ए को टू, बी को थ्री और सी को मैंने मान लिया ट्वेल्व, लेट से सी को मैंने मान लिया ट्वेल्व, ठीक है। तो अब देखो ए क्रॉस बी को देखा अपन ने और सी को देखा, ए क्रॉस बी यानी कि टू इंटू थ्री और ट्वेल्व, और ये सिक्स और ट्वेल्व का lcm, सॉरी सिक्स और ट्वेल्व का hcf कितना होगा, सिक्स ही होगा। सिक्स का मतलब ए क्रॉस बी, ठीक है। तो डिपेंड करेगा कि आपने ए बी सी को क्या माना है, आंसर ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है, कोई यूनिक आंसर नहीं आ रहा, यानी कि जो इन्फॉर्मेशन है it is not sufficient to give the unique answer, इसलिए बोलेंगे डेटा इनसफिशिएंट, ठीक है। तो मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Now the next question is, चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं HCF and LCM of a fraction, HCF and LCM of fractions की, कि फ्रैक्शंस का hcf और lcm हम कैसे निकालेंगे। HCF and LCM of a fraction, ठीक है बेटा। तो देखिए, अ, hcf और lcm फ्रैक्शन कैसे निकालेंगे। अ, अगर आपको hcf निकालना है, जो भी आपको गिवन फ्रैक्शंस हैं, है ना, आपको कुछ फ्रैक्शंस दे दिए जाएंगे और बोला जाएगा कि इनका hcf बताइए। तो जब भी हमें फ्रैक्शन का hcf निकालना हो तो आप क्या करो, जितने भी न्यूमरेटर्स हैं उन सबका आप hcf निकाल लो। HCF of numerators, HCF of numerator, और नीचे आएगा lcm ऑफ डिनोमिनेटर, ठीक है बेटा। तो जब भी आपको फ्रैक्शन का hcf निकालना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो न्यूमरेटर्स होंगे ना फ्रैक्शंस के, उन सभी का आप hcf निकाल लीजिए और जो डिनोमिनेटर्स होंगे उनका आप lcm निकाल लीजिए, तो वो HCF of the given fraction निकल आएगा। बात करते हैं lcm की। अगर मुझे lcm निकालना है फ्रैक्शंस का, तो जितने भी न्यूमरेटर्स हैं उन सबका आप lcm निकालो। LCM of numerator, LCM of numerator divided by नीचे आ जाएगा HCF of denominator, ठीक है बेटा, तो इस तरह से अपन HCF और lcm निकाल पाएंगे ऑफ द गिवन फ्रैक्शंस। याद करने का तरीका बड़ा सिंपल है। देखिए अगर HCF निकालना है तो HCF को ऊपर रखो, नीचे lcm आएगा। LCM निकालना है तो lcm को ऊपर रखो, HCF नीचे आएगा। ऐसे याद रख सकते हो कि HCF LCM कैसे निकाला जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए एक क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि है ना कैसे इसका सॉल्व करेंगे, है ना। जैसे देखिए मुझे क्वेश्चन ये आ गया कि find HCF and LCM of HCF and LCM of eight upon nine comma sixteen upon eighty one comma two upon three comma ten upon twenty seven. ठीक है, ये हमें गिवन फ्रैक्शंस हैं। इस गिवन फ्रैक्शंस का हमें HCF भी निकालना है और lcm भी निकालना है। तो हमें क्या करना होगा, हमें HCF निकालना है तो जितने भी फ्रैक्शंस हैं उनकी जो न्यूमरेटर्स हैं उनका हमें HCF निकालना होगा। So HCF of numerator that is eight, sixteen, two और टेन, और lcm निकालना पड़ेगा डिनोमिनेटर्स का नाइन, एट्टी वन, थ्री और ट्वेंटी सेवन। तो देखिए इन चारों नंबर का HCF क्या होगा, Highest common factor. देखिए जो सबसे छोटा नंबर है पहले उसी को ट्राई करो, टू। टू ये टू सभी को डिवाइड कर रहा है, टू टू को डिवाइड करेगा, टू सिक्सटीन को भी करेगा, टू एट को भी करेगा, टू टेन को टू टेन भी करेगा। तो यानी जो HCF होगा मैक्सिमम इतना ही हो सकता है जो सबसे छोटा नंबर है, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा टू। डायरेक्टली अपन लिख सकते हैं HCF of these given number is two. LCM, अब lcm की बात करें तो अपन ने क्या किया, इनमें सबसे बड़ा नंबर पिक कर लिया दैट इज एटी वन। अब एटी वन एक ऐसा नंबर है जो इन नाइन से भी डिविजिबल है, थ्री से भी डिविजिबल है, ट्वेंटी सेवन से भी डिविजिबल है। तो lcm इस सबसे बड़े नंबर के बराबर हो सकता है, ठीक है, या उससे भी बड़ा हो सकता है, लेकिन पहले इसको ट्राई कर लेते हैं। अगर ये सबसे डिविजिबल हो गया तो यही आपका lcm हो जाएगा, शॉर्ट ट्रिक हो जाएगी हमारी ये। तो एट्टी वन नाइन से डिविजिबल है, थ्री से भी है, ट्वेंटी सेवन से भी है, तो इन चारों का lcm कितना आ जाएगा बेटा, एट्टी वन आ जाएगा। तो यानी ये हमारा रिक्वायर्ड HCF आ गया ऑफ द गिवन फ्रैक्शंस। ठीक है बेटा, अब इन्हीं गिवन फ्रैक्शंस का अपन lcm भी निकाल लेते हैं। ठीक है, अब lcm निकालने के लिए क्या करेंगे, lcm निकाल लीजिए of the numerator that is eight, sixteen, two और टेन, और HCF निकाल लीजिए डिनोमिनेटर्स का दैट इज नाइन, एटी वन, थ्री और ट्वेंटी सेवन, इनका अपन HCF निकाल लेते हैं। तो अब देखो बेटा यहाँ पे एट, सिक्सटीन, टू और टेन का अपन एस lcm निकालते हैं ना, एट, सिक्सटीन, टू और टेन का lcm कितना आना चाहिए। ठीक है, चलिए lcm निकाल लेते हैं। एट, सिक्सटीन, टू और टेन का lcm, टू से डिवाइड किया फोर, एट, वन, फाइव, टू से डिवाइड किया, वापस टू से डिवाइड किया, वापस टू से डिवाइड किया, फिर फाइव से किया।
तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी। तो इसका HCF तो सॉरी lcm तो आ गया बेटा एट्टी। अब अगर अपन HCF की बात करें तो देखिए HCF में देखिए सबसे छोटा नंबर हमें थ्री दिखाई दे रहा है, जो नंबर है वो थ्री, यानी HCF थ्री के बराबर ही होना चाहिए। देखते हैं क्या थ्री नाइन को डिवाइड कर रहा है, हाँ कर रहा है, थ्री एट्टी वन को भी कर रहा है, थ्री ट्वेंटी सेवन को भी कर रहा है। तो three is the highest number which is highest common factor of all these numbers, that is three. ठीक है, आप चाहो तो इसका HCF भी निकाल लीजिए, है ना। ये शॉर्ट ट्रिक हो गई, सबसे छोटे नंबर को ट्राई कर लिया, अगर सबसे छोटा नंबर सभी नंबर को डिवाइड कर रहा है तो वही HCF हो जाएगा। तो lcm आ जाएगा बेटा एट्टी बाई थ्री और HCF आ जाएगा टू बाई एट्टी वन। तो इस तरह से अपन HCF and LCM of fraction निकाल पाएंगे। मेरे ख्याल से क्लियर हो गया, बड़ा सिंपल था। HCF निकालना है तो HCF ऊपर, lcm नीचे, lcm निकालना है तो lcm ऊपर, HCF नीचे, दैट्स इट। ठीक है, चलिए अब अपन सीखते हैं HCF and LCM of a decimal numbers. अगर HCF and LCM of a decimal number निकालना है तो कैसे निकालेंगे, ठीक है बेटा। HCF and LCM of a decimal numbers किस तरह से निकाला जाएगा ये अपन सीख रहे हैं। HCF and LCM of decimals, ठीक है, HCF and LCM of decimal निकालना सीख रहे हैं अपन। देखिए जब भी हमें किसी नंबर का HCF या lcm निकालना होता है डेसिमल्स में, तो आप क्या करें, उन डेसिमल्स को पहले तो लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करें। जितने भी हमें डेसिमल नंबर दे रखे हैं उन सबको किस में कन्वर्ट करो बेटा, लाइक डेसिमल। लाइक डेसिमल का मतलब क्या होता है कि डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट सब में सेम हो, अगर नहीं हो तो बनाओ। डेसिमल के बाद क्या हो, सब में नंबर ऑफ डिजिट सेम बनाओ। फॉर एग्जाम्पल जैसे सपोज करो मेरे पास एक नंबर है टू पॉइंट थ्री, एक नंबर है five point six two eight, ठीक है। अब देखो ये दोनों लाइक डेसिमल नहीं है, क्यों? क्योंकि डेसिमल के बाद यहाँ पे एक ही डिजिट आ रही है, यहाँ पे तीन डिजिट्स आ रही है। उसको लाइक डेसिमल बनाने के लिए क्या किया मैंने, यहाँ पे दो जीरो लगा दिया, तो ये दोनों लाइक डेसिमल्स हो गए। तो लाइक डेसिमल का मतलब है कि डेसिमल के बाद डिजिट्स क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो लाइक डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया। लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करने के बाद फिर क्या करो, ये जो आपको नंबर्स ऑब्टेन्ड हुए हैं इनको डेसिमल हटा के, इनको डेसिमल हटा के इनका lcm और HCF निकाल लीजिए, जैसे आप नंबर्स में करते हो, है ना, जैसे आप नंबर्स में करते हो, ठीक है। फिर जो भी आपका आंसर आएगा lcm और HCF, जो भी आंसर आएगा इन दो नंबर्स का, उनका आप lcm निकाल लिया। अब फिर क्या करना, उसमें वापस हम डेसिमल प्लेस करेंगे। डेसिमल कब प्लेस करोगे, यहाँ पे देखिए डेसिमल के बाद कितनी डिजिट थी, तीन, तो जो HCF और lcm आएगा वहाँ पे भी डेसिमल के बाद डेसिमल को कुछ इस तरह से प्लेस करना कि डेसिमल के बाद आपको तीन डिजिट नजर आए। डेसिमल के बाद कितनी डिजिट नजर आए बेटा, तीन डिजिट्स, ठीक है। अगर तीन आ रही यहाँ पे थी तो वहाँ पे भी तीन नज़र आनी चाहिए, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। देखिए दो ही स्टेप है बिल्कुल। जो भी आपको डेसिमल दे रखे हैं उसको आप क्या कन्वर्ट करोगे, लाइक डेसिमल में। लाइक डेसिमल का मतलब डेसिमल के बाद नंबर ऑफ डिजिट सब में सेम हो, नहीं हो तो बनाना पड़ेगा, जीरो लगा के आप कर लीजिए। उसके बाद क्या करो, जो डेसिमल नंबर थे उनमें डेसिमल आप हटा दीजिए, हटाने के बाद जो नंबर ऑब्टेन होंगे उनका आप HCF और lcm निकालिए। HCF lcm निकाल लिया, फिर जो HCF lcm जो भी आया है उसमें डेसिमल कुछ इस तरह से प्लेस करिए कि उतनी ही डिजिट रहे आफ्टर द डेसिमल जैसे कि पहले नंबर्स में थी लाइक डेसिमल बनाने में। ठीक है, थ्री थी तो थ्री रखेंगे। चलिए एक एग्जाम्पल करते हैं बेटा, है ना, एक एग्जाम्पल करते हैं जिससे आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे क्वेश्चन है find the HCF and LCM of 0.6, 9.6 and 0.36। ठीक है, ये मेरे पास नंबर्स हैं, इनका मुझे HCF और LCM दोनों ही निकालना है। ठीक है, तो पहला टास्क हमारा क्या था बेटा? पहला टास्क हमारा ये था कि ये जो नंबर्स गिवन हैं इनको हम लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करें। ठीक है, तो पहला नंबर था सर 0.6, दूसरा था 9.6, तीसरा था 0.36। तो यहाँ पे डेसिमल के बाद एक डिजिट है, यहाँ पे भी एक डिजिट है, यहाँ पे दो है, तो सबको दो बना दीजिए, यहाँ पे ज़ीरो लगा दीजिए। अब इनका डेसिमल हटाने के बाद आपको क्या नंबर नज़र आ रहे हैं? 60, 960, 36, ये आपको नंबर नज़र आ रहा है। अब इन्हीं नंबर का आपको lcm और HCF निकालना है। ठीक है, तो चलिए पहले अपन निकालते हैं इनका HCF, है ना, इन तीनों नंबर का अपन HCF निकाल लेते हैं, है ना। ठीक है, HCF निकालते हैं। क्लास 5th और सिक्स में कुछ इस तरह से भी पढ़ा होगा, 60, 960, 36। कॉमन प्राइम से डिवाइड करना चालू कर दीजिए। पहले 2 से चालू करते हैं, ये हो जाएगा 30, 480, 18। ठीक है, फिर वापस 2 से हो रहा है 15, 240, 9। देखो अब 3 से भी हो रहा है सब में से, ये हो जाएगा 5, ये हो जाएगा 80, ये हो जाएगा 3। अब कोई कॉमन प्राइम नहीं है, अब कोई कॉमन प्राइम नहीं आ रहा, तो इन तीनों का HCF हो जाएगा 2 इंटू टू इंटू थ्री, तो आंसर आएगा इसका 12। HCF कितना आ रहा है? 12 आ रहा है। ठीक है, HCF कितना आ रहा है बेटा? 12 आ रहा है। अब मैंने कहा था डेसिमल प्लेस करना पड़ेगा, डेसिमल के बाद कितने डिजिट्स थी? 1 2, तो ये 1 ये 2, यहाँ पे डेसिमल लगा दिया, ये इसका HCF हो गया, सिंपल। ठीक है बेटा, अब इन तीनों नंबर का अपन lcm निकालते हैं, इन तीनों नंबर का lcm। चलिए lcm निकालते हैं अपन वापस से, तो ये लिखा 60, 960, 36। ठीक है, तो टू से डिवाइड किया थर्टी, फोर एट्टी, एटीन, टू से डिवाइड किया फिफ्टीन, टू फोर्टी, नाइन, फिर टू से डिवाइड किया फिफ्टीन, वन ट्वेंटी, नाइन, टू से डिवाइड किया फिफ्टीन, सिक्सटी, नाइन, टू से डिवाइड किया फिफ्टीन, थर्टी, नाइन, टू से डिवाइड किया फिफ्टीन, फिफ्टीन, नाइन, वापस थ्री से किया फाइव, फाइव और थ्री, वापस थ्री से किया फाइव, फाइव, वन, फिर वापस फाइव से किया वन, वन, वन। तो चलिए टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू जा sixty four, sixty four into five, sixty four into five, three twenty हो जाएगा, थ्री ट्वेंटी है ना, three twenty into nine, three twenty into nine, तो ज़ीरो, नाइन टू जा एटीन, वन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट, तो टू एट एट ज़ीरो आएगा है ना बेटा। आंसर कितना आएगा इसका, टू एट एट ज़ीरो आएगा, ठीक है, टू एट एट ज़ीरो आएगा। तो lcm आया टू एट एट ज़ीरो। जैसा मैंने कहा था कि डेसिमल के बाद यहाँ पे दो डिजिट्स हैं, तो दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा दीजिए, तो ये इसका lcm हो गया। तो बड़ा आसान था, कुछ नहीं करना था। जो भी डेसिमल्स दे रखे थे उनको पहले लाइक डेसिमल में कन्वर्ट किया, डेसिमल्स हटा दिए, डेसिमल हटाने के बाद जो नंबर ऑब्टेन हुए उन्हीं का हमने lcm और hcf निकाला, फिर वो लिख दिया हमने, है ना। और फिर हमने आफ्टर द डेसिमल यहाँ पे टू डिजिट्स थी तो इनमें भी आफ्टर डेसिमल टू डिजिट्स दिखनी चाहिए, इस तरह से हमने डेसिमल को प्लेस कर दिया, ठीक है बेटा। तो इस तरह से हमने hcf और lcm डेसिमल निकालना सीख लिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ एक दो क्वेश्चन और करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a class, in a class there are 72 boys and 64 girls. In a class there are 72 boys and 64 girls. If the class the class is to be divided is to be divided into least number of groups, least number of group such that such that each group contain such that each group contains either only boys, either only boys or only girls, then how many groups will be formed? Then how many groups will be formed? Then how many group will be formed? तो कितने ग्रुप फॉर्म होंगे, ठीक है। हमारे पास एक क्लास है जिसमें 72 बॉयज़ हैं और 64 गर्ल्स हैं, और इसने कहा कि हमें इनको क्या करना है, लीस्ट नंबर ऑफ ग्रुप में डिवाइड करना है, और ईच ग्रुप में या तो बॉयज़ होंगे या फिर गर्ल्स होंगे, ठीक है। इनको जो 72 बॉयज़ और 64 गर्ल्स हैं इनको हमें ग्रुप्स में डिवाइड करना है, और हर ग्रुप में सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे, और वो या तो बॉयज़ होंगे या फिर गर्ल्स होंगे, ये श्योर है, है ना। तो देखिए, अब अगर सोचिए दिमाग में कि अगर मुझे कम से कम ग्रुप चाहिए तो मैं चाहूँगा कि हर ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हों, हर ग्रुप में क्या हो बेटा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हों, ठीक है। तो लेकिन हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि वो सभी या तो बॉयज़ हों या फिर गर्ल्स हों, ये भी है, और सब में इक्वल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी हों, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो आ, कम ग्रुप चाहिए तो हर ग्रुप में मैक्सिमम स्टूडेंट हो। तो मान लेते हैं कि हर ग्रुप में, ये पहला ग्रुप है, तो मान लेते हैं इसमें एक्स स्टूडेंट बैठे हुए हैं, ठीक है, हर एक्स स्टूडेंट बैठे हुए हैं इस ग्रुप में, X numbers are of student sitting. अब क्योंकि हर ग्रुप में, अब जैसे 72 बॉयज़ हैं तो 72 बॉयज़ के लिए कितने ग्रुप बनेंगे पता नहीं, ये पहला ग्रुप, दूसरा ग्रुप, तीसरा ग्रुप, मतलब तो ऐसे कुछ ग्रुप्स हैं जहाँ पे सारे बॉयज़ को हमने, तो इन सब में x plus x plus x plus x जोड़ोगे तो वो 72 के बराबर होना चाहिए, नहीं? तो यानी x एक ऐसा नंबर हो गया जो 72 को डिवाइड करेगा, क्योंकि 72 जो बच्चे हैं, बॉयज़ हैं, वो इन्हीं ग्रुप में डिवाइडेड हैं। क्लियर है? इक्वली। ठीक है, एक्स मैक्सिमम होना चाहिए जो 72 को डिवाइड कर सके। सिमिलरली आपके पास 64 गर्ल्स भी हैं, उनको भी आपको रूम्स में बिठाना है। सपोज करो ये तो बॉयज़ का हो गया काम, गर्ल्स की बात करते हैं तो गर्ल्स के हर ग्रुप में भी एक्स मेंबर ही हैं, क्योंकि दोनों में नंबर ऑफ सॉरी मेंबर तो सेम ही रखने हैं। तो मान लेते हैं ये गर्ल्स का ग्रुप है जिसमें एक्स मेंबर्स हैं और गर्ल्स कितनी हैं, 64। तो ऐसे कितने ग्रुप्स बनेंगे पता नहीं, ऐसे कुछ ग्रुप्स बनेंगे जिनका टोटल करेंगे तो 64 आएगा। तो इसका मतलब ये है कि ये एक्स एक ऐसा नंबर है जो कि 64 को भी डिवाइड करेगा और वो मैक्सिमम भी होना चाहिए। तो एक्स एक ऐसा नंबर होना चाहिए जो 64 को भी डिवाइड करे और एक ऐसा भी नंबर होना चाहिए जो 72 को भी डिवाइड करे। तो it is a maximum number which can divide these two is nothing but the HCF। तो यानी जो एक्स होगा, यानी हर ग्रुप में कितने मेंबर्स होंगे वो कैसे निकालेंगे, HCF of these two. ठीक है बेटा, तो यानी जो एक्स होगा वो हो जाएगा आपका HCF of 72 comma 64, और 72 और 64 का आप HCF निकाल लीजिए। ठीक है, 72 और 64, देखिए मुझे साफ-साफ नज़र आ रहा है कि ये किससे डिवाइड हो रहा है, 4 से तो हो ही रहा है, है ना, 8 से हो रहा है, 8 से भी हो रहा है, है ना, 8 से भी हो रहा है, 8 8 जा 8 9 जा, हाँ, तो इनका HCF 8 आ जाएगा बेटा, HCF 8 आ जाएगा। मतलब यानी कि हर ग्रुप में 8 मेंबर्स होंगे, हर ग्रुप में कितने मेंबर्स होंगे, 8 मेंबर्स होंगे। तो इसने कहा कि कितने ग्रुप रिक्वायर्ड होंगे, एक ग्रुप में कितने बच्चे, 8 बच्चे। टोटल बच्चे कितने हैं, टोटल बच्चे कितने हैं, बॉयज़ और गर्ल्स को ऐड कर दिया 72 प्लस 64, और हर ग्रुप में कितने बच्चे हैं, 8। तो टोटल बच्चों को हर ग्रुप में कितने बच्चे हैं उसे डिवाइड कर दिया तो आपके नंबर ऑफ ग्रुप्स आ जाएंगे। ठीक है बेटा, इस 8 को 72 से काटा 9 टाइम्स, इस 8 को 64 से काटा 8 टाइम्स, तो 9 प्लस 8 तो आंसर आ जाएगा बेटा 17। तो हमें 17 ग्रुप्स रिक्वायर्ड होंगे जिससे हम 72 बॉयज़ और 64 गर्ल्स को इन ग्रुप में बांट सकें। ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। 8 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 8 रिप्रेजेंट कर रहा है कि हर ग्रुप में कितने बच्चे हैं। ठीक है, कैसे किया समझ में आ गया होगा। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ठीक, now the next question is, The LCM of two numbers is, the LCM of two numbers is 39,780 and their ratio is thirteen is to fifteen, and their ratio and their ratio is thirteen is to fifteen. Then the numbers are, then the numbers are. तो हमें नंबर्स बताने बेटा क्या होंगे, सही है। तो देखो यहाँ पे कहा है कि दो नंबर्स हैं जिनका LCM 39,780 है और उनका जो रेशियो है वो थर्टीन इज टू फिफ्टीन है। तो हमें नंबर्स बताने हैं। तो देखिए मान लेते हैं numbers N one N two है, तो नंबर्स का रेशियो थर्टीन इज टू फिफ्टीन है, तो एक नंबर मान लिया थर्टीन एक्स, दूसरा मान लिया फिफ्टीन एक्स, है ना, रेशियो दे रखा था। अब देखिए इन दोनों नंबर्स में क्या कॉमन दिखाई दे रहा है सर, ओनली एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन दोनों जो कॉमन है वही HCF हुआ। देखो थर्टीन और फिफ्टीन में तो कुछ कॉमन ही नहीं है, तो यानी HCF कितना हो गया बेटा, एक्स हो गया। ये चीज़ समझ में आई? HCF क्या होता है, जो दोनों में कॉमन हो वही HCF होता है, ये HCF आ गया। अब lcm कितना दे रखा है, 39,780। अब हमें फॉर्मूला मालूम है sir, product of the numbers is equal to their HCF into LCM, ये हमें फॉर्मूला मालूम है। तो एन वन की जगह रख दिया थर्टीन एक्स, एन टू की जगह fifteen x is equal to HCF that is x, LCM that is 39,780। तो बेटा एक्स से एक्स कट जाएगा, हमें दोनों नंबर्स बताने थे, यानी एक्स पता करेंगे तो ही दोनों नंबर पता चलेंगे। तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी 39,780 divided by thirteen into fifteen, thirteen into fifteen. देखिए ये थर्टी नाइन थर्टीन की टेबल में आता है, सेवेंटी एट भी आता है, है ना, ये कट जाएगा थ्री टाइम्स, फिर आएगा ज़ीरो और सिक्स टाइम्स, फिर वापस ज़ीरो, थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, ठीक है, थर्टीन से कट गया ये। फिर उसके बाद थर्टी सिक्सटी फिफ्टीन से कैंसिल हो रहा है, थर्टी टू टाइम्स, फिर ज़ीरो, फिर फोर टाइम्स, टू ज़ीरो फोर। तो यानी एक्स की वैल्यू तो आ गई बेटा हमारे पास टू ज़ीरो फोर, और एक्स आते ही हमारे पास नंबर्स आ जाएंगे, है ना। एक्स आ गया टू ज़ीरो फोर, तो हमसे नंबर पूछ रहा था, नंबर thirteen into two zero four, fifteen into two zero four, तो यानी आपका जो एन वन है वो जाएगा थर्टीन इंटू टू ज़ीरो फोर। कर लीजिए मल्टीप्लाई टू ज़ीरो फोर को थर्टीन से, ठीक है, six hundred twelve, two zero four, तो पहला नंबर तो आ गया आपका two thousand six hundred fifty two. Next number fifteen into x, तो एन टू फिफ्टीन इंटू एक्स यानी कि टू ज़ीरो फोर, तो two zero four into fifteen, तो ये हो जाएगा वन ज़ीरो टू ज़ीरो, है ना, और ये आ जाएगा टू ज़ीरो फोर, तो सिक्स थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, यानी दूसरा नंबर हो जाएगा थ्री ज़ीरो सिक्स ज़ीरो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। यहाँ पे जैसा बोला गया था कि इन दो नंबर का जिनका रेशियो थर्टीन इज टू फिफ्टीन है, तो नंबर हमने मान लिया thirteen x fifteen x, x common है तो यानी ये इसका HCF हुआ, और lcm हमें दे ही रखा था, हमने रिलेशन यूज़ किया, product of the number equal to HCF into LCM, values put करी, वहाँ से एक्स निकल आया, एक्स आते ही हमारे पास ये दोनों नंबर्स डिफाइन हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में कुछ और important properties regarding HCF and LCM पढ़ेंगे और कुछ और क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।